कि मैं भी पर ब्रह्म बन सकता हूं, पर ब्रह्म बना नहीं जाता। पर ब्रह्म था, पर ब्रह्म है और पर ब्रह्म रहेगा। भगवान बना नहीं जाता, कोई भी अवतार बना नहीं है। अवतार थे, अवतार हैं और अवतार रहेंगे। एक बहुत बड़ी भ्रांति है। तो आत्मा को ब्रह्म कहा गया है, बिल्कुल सही। अगला, आत्मा के कभी किसी चीज से भी उसको खत्म नहीं किया जा सकता। नयनम चिंदन शस्त्राणि, न शस्त्र से, न अस्त्र से, न पानी से, न अग्नि से, किसी चीज से भी उसको जलाया नहीं जा सकता, डुबोया नहीं जा सकता। भगवान ने एक चीज सिद्ध करी है, देखिए ध्यान रखिएगा, भगवान ने ज्यादा कोशिश बताऊं किस पे करी है, ये बताने के लिए कि जीव आत्मा सनातन है। अगर आप दूसरा अध्याय पढ़ेंगे ना, क्योंकि ध्यान रखिए, अगर ये सिद्ध हो गया कि हम सनातन है ना प्रभु जी, तो चित्त और आनंद अपने आप नेक्स्ट स्टेज पर आ जाएगा। आत्मा को क्या बताया गया? सत, चित्त और आनंद। सत का मतलब सनातन। तो भगवान बार बार दूसरे अध्याय के अंदर पहले सिद्ध करना चाह रहे हैं, क्योंकि हम क्या समझते हैं, अरे एक जीवन है, आजकल का क्या बेसिकली है, one life time enjoy it, है ना, यही एक जीवन है, मजा कर लो। फिर उसमें तो प्रभु जी अगर ऐसा सोच के चलोगे तो भगवान ने यही चीज कही है, पहला इसको खत्म करूं कि एक जीवन नहीं है बेटा, तू सनातन है। इसलिए दूसरा अध्याय जब पढ़ोगे तो आप बार बार न त्व एवाहं जातु नाशम न त्वं नेमे जनाधिपा दहिनी अस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा न हन्यते हन्यमाने शरीरे, ए सबके सब इसी बता इसी बात पे चल रहे हैं कि आत्मा कभी खत्म नहीं होती, आत्मा के ऊपर काल का असर नहीं है, इस शरीर पे काल को छोड़कर और किसी का असर है ही नहीं। जो मैं अभी बताने जा रहा हूं आपको, यह सिद्ध करेगा कि आत्मा निराकार नहीं है, आत्मा साकार है। पहली चीज, भगवान ने शुरुआत किससे करी है Bhagavad Gita? मैंने पहले बताया था आपको, पहला श्लोक अगर आपने मिस कर दिया तो आपकी गड़बड़ हो गई। क्या गड़बड़ हो गई? कौन सा वाला? शिष्यस्ते हम साधिमाम प्रपणम। आज प्रश्न आप कर सकते हो कि Krishna भगवान तो अब हमारे, हमारे पास सामने है नहीं, तो किसकी शरण में जाएं? तो सिंपल, जब सीएम नहीं होता तो आपको साइन कराना हो तो किससे कराते हो? डिप्टी सीएम से। डिप्टी सीएम का मतलब क्या है? प्रतिनिधि, सीएम के प्रतिनिधि से। इसी तरीके से Krishna भगवान अब हमारे बीच में नहीं है तो गुरु कौन है? Krishna का प्रतिनिधि है। ध्यान रखिएगा, गुरु Krishna के प्रतिनिधि हैं, परंतु जब जब वो Krishna बनने की कोशिश करेंगे तो उनको जेल हो जानी चाहिए। क्यों? सुनिए ध्यानपूर्वक। प्रेसिडेंट जो India का राष्ट्रपति है, बाहर के देशों में इसका प्रतिनिधि कौन होता है? राजदूत। राजदूत को वही सम्मान मिलता है जो कि राष्ट्रपति को मिलता है, परंतु ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति जब आता है तो उसका सम्मान और एक्स्ट्राऑर्डिनरी होता है। जब भी मैं ज्यादातर कहता हूं कि Krishna वर्शिपेबल गुरु हैं, मतलब जिनकी पूजा करी जाती है, और गुरु रिस्पेक्टेबल होते हैं, उनकी हमें इज्जत करनी है किसके बराबर? परंतु प्रेसिडेंट नहीं हो गया। जब राजदूत ने अपने आप को प्रेसिडेंट समझ ले प्रभु जी, तो राजदूत की गद्दी गई है ना प्रभु जी, इमीडिएटली जाएगी। इसी तरीके से गुरु जो है वो प्रतिनिधि है भगवान Krishna का। तो जहां भगवान Krishna की शरण में जाए, कैसे जाए? प्रतिनिधि के द्वारा। भगवान ने कह भी दिया तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानेन तत्वदर्शिना, कि हे अर्जुन गुरु के पास जा जिसने तत्व का दर्शन किए हों, और तत्व का दर्शन भगवान ने कह दिए, भक्त्या माम अभिजानाति यावन यश्चास्मि तत्वता, कि तत्व से स्वयं मुझे भक्त जान सकता है, ना योगी ना गुरु ज्ञानी ना ध्यानी कोई नहीं जान सकता, सिर्फ भक्ति जान सकता है। Gita साफ कहती है 18वें अध्याय के 55वें श्लोक के अंदर।
तो सबसे आपसे क्लोजेस्ट कौन है, सबसे करीब कौन है? भगवान श्री Krishna सबसे करीब है प्रभु जी। आप दूसरों को समझते हो करीब, परंतु सबसे करीब कौन है? भगवान है। बताइए, उसी को हमें छोड़ रखा है। कमाल है। सबसे पावरफुल व्यक्ति को नहीं कई बार बोलते हैं तू याद नहीं है, और कोई कुछ बता रहा हूँ, अरे मोदी को याद नहीं है, तेरे साथ चाय बेचा करता था मोदी।